TvActress KamyaPunjabi अपनी बेबाकी के लिए जानी जाती हैं। इसी के साथ वो अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी लाइमलाइट में बनी रहती हैं। हाल ही में काम्या ने अपनी बेटी के बारे में बात की, जिसे सुनकर आप भी हैरान होंगे। काम्या का कहना है कि जब भी वो कुछ गलत होने हुए देखती हैं तो उनके अंदर राय रखने की हिम्मत ऑटोमेटिकली आ जाती है। काम्या कहती हैं, लेकिन जब उनकी बेटी की बात आती है तो वो डर जाती हैं। एक्ट्रेस ने एक किस्सा बताते हुए कहा कि एक बार किसी के लिए आवाज़ उठाई थी कि मुझे धमकियां मिलने लगी थी कि यहीं से जाती है ना तुम्हारी बेटी स्कूल। काम्या ने कहा, बात जब बच्चे पर आई तो उस वक्त सिर्फ माँ थी, मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी। अपनी बेटी के बारे में बात करते हुए कहा कि जब उनकी बेटी 4-5 साल की हुई तो उन्होंने बेड और गुड टच के बारे में बताया। ये चीज़ें इसलिए बतानी पड़ी कि कोई उसे किस ना कर पाए, यहाँ वहाँ टच ना कर पाए। फिर जब थोड़ी बड़ी हुई तो और भी बहुत कुछ समझाना पड़ा। काम्या कहती है कि मैं तो वैसे भी सिंगल माँ ही रही हूँ, ऐसे में मैं अपनी बेटी को कभी कहीं अकेले नहीं जाने देती। कभी वो अपने फ्रेंड्स के साथ जाती है तो कभी अपनी नानी के साथ रहती है। बेटी को 12 साल के होने पर बॉडी चेंजेस के बारे में बताना पड़ा। काम्या ने कहा कि उनकी माँ बहुत ही ज़्यादा मजबूत महिला रही है। अपने जीवन में उनकी माँ कभी भी हार नहीं माना करती थी। ऐसे में काम्या ने भी हार न मानने की सीख अपनी माँ से ही ली है। इससे पहले एक शो में KamyaPunjabi ने अपने तलाक के बारे में बात करते हुए बताया था कि तलाक के बाद लोग किस तरह से उन्हें ट्रोल करते हैं। लोग सिर्फ उन्हें ही नहीं, उनकी बेटी को भी ट्रोल करते थे। उन्होंने लोगों के बहुत ताने सुने हैं। KamyaPunjabi ने अपना दर्द बयां करते हुए कहा था, हमारी पहली शादी घरेलू हिंसा की वजह से टूट गई थी। जब मैंने तलाक ले लिया था तो मुझे बहुत ट्रोल किया गया था। उसके बाद मैं एक रिलेशनशिप में थी, मुझे वहां पर भी बहुत बुरी तरह से ट्रोल किया गया था। लोग कहते थे कि तुम तो बुढ़ी हो, तुम्हारा तलाक हो गया है, तुम्हें तो ये डाइवोर्स दे देगा, तुम अपनी बच्ची को भी बेच दोगी। उन्होंने आगे कहा, मैं क्या पहनती हूँ, क्या करती हूँ, मेरा शरीर है, मैं जो चाहे करूँ, तुम्हें जितना बोलना है बोलो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब बात मेरी बेटी पर आती है तो मुझे लगता है मैं जाकर उनका गला काट दूं। मेरी बेटी जब 5 साल की थी तभी से उसे ट्रोल किया जा रहा है। काम्या की पर्सनल लाइफ पर एक झलक डाले तो उन्होंने पहली शादी साल 2003 में बंटी नेगी से की थी, जो लंबे समय तक नहीं टिकी। साल 2013 में काम्या ने बंटी से तलाक ले लिया था। काम्या को बंटी से एक बेटी है जिसका नाम आरा है। इसके बाद 10 फरवरी 2020 में काम्या ने शलभ डांग से दूसरी शादी की। शलभ की भी ये दूसरी शादी थी और उन्हें पहली शादी से एक बेटा था। फिलहाल काम्या और शलभ अपने दोनों बच्चों के साथ बेहद खुश हैं और अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं।
Nari से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेसबुक को लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।